मार्गं सत्यं जीवन यीशु, प्रियतम यीशु, अनुपम यीशु। मार्गं सत्यं जीवन यीशु, प्रियतम यीशु, अनुपम यीशु।
सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, Aaj Ki Roti कार्यक्रम के माध्यम से ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के पहले पाठ के द्वारा, सुसमाचार के द्वारा हमें यह संदेश दिया गया है ईश्वर के राज्य के बारे में, ईश्वर के राज्य के मूल्य और सिद्धांतों के बारे में। जब इंसान को इसका एहसास होता है, ईश्वर के राज्य के मूल्य सिद्धांतों के बारे में एहसास होता है, उसका अनुभव होने लगता है, उसकी खुशियाँ उसको मिलने लगती हैं और उसकी खुशियाँ किसी चीज़ से, दुनिया की किसी भी चीज़ से तुलना नहीं कर सकती, चाहे वो मोती हो, चाहे वो अनमोल खजाना, उन सबों से तुलना नहीं किया जा सकता। आज के पहले पार्ट में हम सुनते हैं नबी यिर्मयाह का ग्रंथ से लिया गया है। नबी यिर्मयाह को अनेक प्रकार के दुख संकटों का सामना करना पड़ा लोगों के वजह से। हालांकि उन्होंने ऐसी कोई गलती नहीं की, फिर भी लोग उन्हें नहीं अपनाते हैं, स्वीकार नहीं करते, उसको टुकराते हैं, उनको तकलीफ देते हैं। और तब वो अपने ईश्वर को पुकारता है और ईश्वर उसको आश्वासन देता है। तमाम प्रकार के दुख संकट, मुसीबत, पीड़ा के बीच में, चुनौती के बीच में ईश्वर से वो सांत्वना पाता है, शक्ति पाता है, बल पाता है, हिम्मत पाता है, साहस पाता है। इस प्रकार से ईश्वर के द्वारा किया हुआ उस मिशन कार्य को पूर्ण करने के लिए आगे बढ़ता, तमाम प्रकार के विरोध के बावजूद, और इस बात का एहसास करता ईश्वर मेरे साथ खड़ा है। और आज के सुसमाचार में दो अलग-अलग लोगों का उदाहरण के द्वारा प्रभु ईश्वर के राज्य के बारे में बताता है। ईश्वर के राज्य उस व्यक्ति के सदृश हैं जो अनमोल, जो व्यापारी अनमोल मोती को खरीदना चाहता है, उसको खरीदने के लिए बाकी सब कुछ वो दांव पर लगाता है, सब कुछ बेच देता, देता है। दूसरा है उस खेत में छिपे हुए खजाने के सदृश हैं और उस खेत को खरीदने के लिए वो बाकी सब कुछ बेच डालता है। इसका मतलब यह है ईश्वर के राज्य की मिठास जिसको मिलती है, इसका अनुभव मिलता है, वह व्यक्ति बाकी सभी चीज़ों को छोड़ने के लिए, त्यागने के लिए तैयार होता है और ये होना चाहिए। और इसी के लिए प्रभु का वचन आज के दिन में हमें बुलाता है। आइए हम प्रभु का वचन बड़े ध्यान से हम सुने। संत मत्ती के अनुसार रचित सुसमाचार अध्याय तेरह प्रसंग चौवालीस से छियालीस तक।
स्वर्ग का राज्य खेत में छिपे हुए खजाने के सदृश है, जिसे कोई मनुष्य पाता है और दोबारा छिपा देता है। तब वह उमंग में जाता और सब कुछ बेचकर उस खेत को खरीद लेता है। फिर स्वर्ग का राज्य उत्तम मोती खोजने वाले व्यापारी के सदृश है। एक बहुमूल्य मोती मिल जाने पर वह जाता और अपना सब कुछ बेचकर उस मोती को मोल ले लेता है। प्रभु की वाणी, ईश्वर को धन्यवाद। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, प्रभु का जीवंत वचनों को हम लोगों ने सुना। दो अलग-अलग लोगों का उदाहरण, खेत में छिपे हुए खजाने का उदाहरण और अनमोल मोती की खोज करने वाले व्यापारी का उदाहरण। और ये दोनों लोग क्या करते हैं, उस अनमोल मोती को पाने के लिए वो व्यापारी सब कुछ बेच देता है। उस खेत में छिपे हुए खजाने को प्राप्त करने के लिए बाकी सब कुछ बेचता है और उस खेत को खरीद लेता है। इसका मतलब यह है कि उन लोगों को इस बात का एहसास हुआ कि ईश्वर का राज्य क्या है, कितना सुख समृद्धि से भरा हुआ है, कितना उत्तम जीवन है, इस बात को एहसास हुआ। तभी जाके इंसान कुछ गिव अप कर सकता है, कुछ त्याग सकता है, कुछ बलि बलिदान चढ़ा सकता है। जब तक इंसान को इस बात का एहसास नहीं होगा, इंसान इन सभी बातों को नहीं करता है। अब ईश्वर का वचन हमें बताता है, तुम सबसे पहले ईश्वर के राज्य, उसके धार्मिकता की खोज में लगे रहो, बाकी सभी चीज़ें तुम्हें यूँ ही मिल जाएंगी। इस बात का गहराई हमें समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले ईश्वर के राज्य, उसके धार्मिकता की खोज में लगे रहना, और आज के परिवेश में हम सबों के लिए अति आवश्यक है ईश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज में लगे रहना, क्योंकि हर तरफ से हम देखते हैं अधर्म, अन्याय, आतंक, भेदभाव, लड़ाई झगड़ा, हिंसा, अलग अलग प्रकार से शोषण, अत्याचार, भ्रष्टाचार, इन सभी बातों को देखते हैं और इन सभी बातों से लोग परेशान हैं, लोग दुखी हैं, लोग पीड़ित हैं, लोग संकटों में हैं, संघर्ष कर रहे हैं। ऐसे में, ऐसे परिवेश में भाइयों बहनों, प्रभु हमें बुलाता है उस ईश्वर के राज्य की ओर अभिमुख हो जाएं, उस वचन को सुने जो जीवन देता है, शांति देता है, शक्ति देता है, सांत्वना देता है, चंगाई देता है। उन वचनों को सुने और इस प्रकार से प्रभु के साथ अपना रिश्ता संबंध मजबूत करें। और जितना मेरा रिश्ता संबंध प्रभु के साथ मजबूत होगा, गहरा होगा, अटूट होगा, उतना मेरा रिश्ता संबंध दुनिया से कम होता जाएगा। और इस प्रकार से दुनिया की चीज़ों को हम धीरे धीरे दूर कर सकते हैं जो हमें स्वर्ग जाने में बाधा डाल सकते हैं, स्वर्ग जाने में वंचित कर सकते हैं। ऐसे तमाम चीज़ों को हम त्यागें, बलि अर्पित करें, छोड़ दें और ईश्वर के राज्य के उस अभिलाषी बने रहें और उसकी खोज करते रहें, उसके लिए प्रार्थना करते रहें, उसके लिए मेहनत करते रहें, उसके लिए परिश्रम करते रहें। और जब इस बात का एहसास हमें होगा हम ईश्वर के राज्य के उस सहभागी हैं, तो यही हमें अनंत सुख दिलाएगा, अनंत शांति दिलाएगा और हम सबों की अरमान पूरे कर देगा। हमारा दिल तब तक तड़पता रहेगा जब तक हमारी आत्मा उस प्रभु में एक ना हो। इसलिए हम, हमें संतुष्ट करने वाला सिर्फ और सिर्फ प्रभु मसीह है, ईश्वर और ईश्वर के राज्य से संबंधित बातें हैं। बाकी दुनिया की कोई चीज़ें हमें ना ही संतुष्ट कर सकते हैं, ना ही हमें खुशियाँ दे सकते हैं। हो सकता है क्षण भंगुर की खुशियाँ ज़रूर मिलेंगी, लेकिन इन सभी बातों में हमारा जीवन निर्भर नहीं होना चाहिए। ये दुनिया में रहते हुए बहुत सारी चीज़ों को हमें ज़रूरत है, जितना ज़रूरत हम इस्तेमाल करें, लेकिन उन्हीं को हम अपना सर्वस्व सब कुछ मान के ना चलें। इसलिए प्रभु का वचन हमें बुलाता है आज के दिन में, हम जो चीज़ें हमें ज़रूरत है उसका इस्तेमाल करें, जो ज़रूरत नहीं उसको त्यागें, छोड़ें और ईश्वर के राज्य की ओर अभिमुख हो जाएं, उसी की खोज में लगे रहें, उसी को प्राप्त करने के लिए निरंतर मेहनत करें, परिश्रम करें, दुआ प्रार्थना करें, एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से रहें, शांति सुसमाचार के संदेश को फैलाते रहें, पाप से दूर रहें, पापमय परिवेश से, आदतों से हम दूर रहें, संगतियों से दूर रहें, ताकि प्रभु के नज़दीक हमारा रिश्ता बढ़ता जाए, प्रभु में हम बढ़ते जाएं और प्रभु की खुशियाँ, प्रभु का प्यार, प्रभु का आनंद, प्रभु की शांति हमें मिलती रहे और प्रभु हमें संतुष्टि देगा, सेटिस्फैक्शन देगा। दुनिया की कोई चीज़ हमें नहीं दे सकती। इसलिए प्रभु के पास हम जाएं। आइए हम प्रार्थना करें। प्यारे प्रभु जी, आज के दिन में आपने हम सबों को अपने वचनों के द्वारा अनुग्रहित किया है, वचनों के द्वारा हमसे बातें की, हम आपको धन्यवाद देते हैं। आपके वचन के अनुरूप जीवन बिताने के लिए शक्ति सामर्थ्य हमें प्रदान करता है कि प्रभु जो कुछ भी हमारे जीवन में उचित नहीं है, अच्छा नहीं है, बेकार है, उन सभी बातों को छोड़ सकें, त्याग सकें, बलि अर्पित कर सकें और जो अच्छा है ईश्वर का राज्य और उसके मूल्यों को अपनाते हुए और उसके अनुसार जीवन बिताने वाले हम सभी बन सकें। हम सबों को सिखाइए, शक्ति सामर्थ्य प्रदान कीजिए। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।